नमस्कार स्वागत आपका न्यू सिक्स्टी नाइन में मैं हूँ आपके साथ अंक्यता और बढ़ते हैं इस वक्त की बड़ी खबर की और संस्कारधा ने जबलपुर में प्रदेश की दूसरी रीजनल इंडस्टी कॉंक्लेव और अपनी कंप्नियों के उतपादों और मौडल्स को प्रदेश की अपलोकन किया भारी संबाब नए जबलपुर की एक हम्रिया फैक्ट्री ने भी अपने उत्पादों को प्रदुशिक किया गया जो वालफाइ और मुबाइल से भी कारे करते हैं इसलिए उन्होंने मनेरी में फूट प्रोसेसिंग प्लांट लगाया इसके बाद वो स्वीच कॉंट पर भी शीग्र प्रोसेसिंग प्लांट लगाने जा रहे हैं इसके लाबा यहां पर हरी सब्जियों खासी प्रदावर है खास्तों पर करेला जिसकी डिमांड भी है उसके लिए भी शीग्र फूट प्रोसेसिंग प्लांट लगाने की बात कर रहे हैं जबलपुर से न्यूस कुशि जाते हैं फ्रेजेंट में वो लगाए गए है or हमारी कोशिस है कि यहां से ज्यादा से ज्यादा हमको जो parts हम दिव आप हम लूप हो वह हम इंडिजनिय करें थाकि यहां से ज्यादा से ज्यादा हम product करना सका है मेरा चंसे कर मिश्रा में देखिए हम लोग वैसे उत्राखंट से हैं और हमने लास्ट यहरी मनेरी में मटर प्रोसेसिंग का प्लाण लगा जाया है क्योंकि सरकार की नीती है वन डिस्टिक वन प्रोड़क्ट और जबलपूर की जब वन प्रोड़क्ट है वो मटर है इस साल भी हमने तकरीबन 10,000,000 मटर जो हैं यहां किसानों से लिए और हमारी गाई से लगवग 2,000 किसान इस समय जुड़े हुए है और अब जो समय हैं इस समय हम लोग स्वीट कॉन पे फोकस कर रहे हैं तो स्वीट कॉन की हम लोग यहां पर खेती कराके उनसे स्वीट कॉन लेंगे और स्वीट कॉन का फिर हम प्रोड़क्शन करके उसे बजार में बेचेंगे और हमारा यहां जो टार्गेट है हमने देखा है जब उनका सब्जीयों का बहुत भारी उतपादन है जैसे कि कल मंडी गएते तो करेला है परवल है यहां पर और जामुन भी हम लोगों ने कराए हैं हाँ पर और जो कट है जिसे जैक फ्रूड बोलते हैं तो इन सब सब्जीयों की देश में और विदेश में बहुत जादा डिमांड है तो अब हम लोग जो इन सारी सब्जीयों को भी यहां किसानों से क्रै करके और पूरे प्रोसेस करके पूरे इंडिया में और डुमेस्टिक और एक्सपोर्ट भी हम लोग करते हैं और करेंगे करती उम्मीद लगा है कि इस आपको कतना बनेफिट मलने रहा है देखिए कॉन क्लेफ से बेनेफिट तो जरूर मिलेगा सबसे ज्यादा बेनेफिट तो यह है कि लोगों तक हम पहुच रहे हैं अभी तक लोगों को यही नहीं पता था कि हम लोग का कोई यहां पर किस तरी में बिजली में कुछ फूट मिल रही है फूट प्रोसेसिंग की वो सब योजनाओ के बारे में हमें जानकारी मिल रही है और हमें उसका फाइदा जरूर पहुचेगा इस खबर पर आपकी क्या है राय हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं तब तक लिए धन्यवाद